मीडिया का एक महारत ही जो बहुभी समझता है सत्ता के मोहरों की हर चांद सेख कभी छिप नहीं सका राजनेताओं के दिल का हाल नहसका सस्तेकार स्वागत है आपका हमारे मुद्दा लाइप के पेहत खास प्रोग्राम में बता दे कि भगतों के लिए नई खुसकरी है और बाइसमार्ट से क्रोना मामारी के चलते 141 दिन के लिए बाबा का दर्वार बंद हो चुका था ऐसे में अब भगतों बाबा का दर्शन कर सकेंगे और बाबा काल भहरो का मंदिर खुल चुका है और सोसल डिस्टेंसिंग को देखते हुए जिलाधिकारी ने पाच पाच लोगों को दर्शन करने की अनुमती दी है खुल गया कासी के कोतवाल का दर्वार भक्त कर रहे दर्शन हो रहे निहाल वरारसी कासी के कोतवाल बाबा काल भहरो का मंदिर सुकुआर से आम स्रद्धालों के लिए खोल दिया गया है 22 मार्स से कोरोना महमारी को देखते हुए लगे लाउटाउन के परिपेच में 141 दिनों तक बंद रहे बाबा के दर्वार को आज मंगला आर्थी के बाद खोल दिया गया कासी के कोतवाल के दर्शन के लिए भक्तों की लंबिल कताब देखी गई मंदीर परांगण में एक बार में सिर्फ पांस रदवालों को प्रवेस दिया जा रहा है और सभी सिर्फ जाकी दर्शन कर रहे हैं और बाबा काल बहरो से कोरोना महमारी के खातमे की दूआ कर रहे हैं मंदीर के मुख के द्वार पर भक्तों की थर्मल इसक्रैनिंग के सासाथ हाटों को सेनिटाइस भी किया जा रहा है काल भहरो सेवा समीती के अध्यज पंडित कासी नाद दूबे ने बताया कि काल भहरो सेवा समीती एवं जिला अधिकारी कौशल रासर्मा के बीच हुई बैटक के बाद स्री एक हजार आठ बाबा काल भहरो का मंदिर सभी भक्तों के दर्शन पूजन के लिए आज मंगला आर्ती के बास से खोल दिया गया भक्त सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए कतार बद नजर आए मंदिर में एक बार में सिर्फ पांस रदालों को जाने की चाज़त दी जा रही है और सभी को जाकी दर्शन कराया जा रहा है देखते रहे हैं मुदालाई पूर मिरेंगे एक नई ख़बरों के साथ मीडिया का एक माहरती जो बहुँ भी समझता है सत्ता के मोहरों की हर चांद सेक कभी छिप नहीं सका राजनेताओं के दिल का हाल झाल